नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपनी चैनल न्यू फॉर्म Updates पर। दोस्तों अभी मैं हूं भारतीय थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों इंडियन आर्मी की तरफ से 510 बेस वर्कशॉप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन है यहाँ पर। और यहाँ पर देख लीजिए 510 army base workshop की तरफ से जो है ITI pass candidates, diploma pass candidates और बीटेक पास कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकली है। टोटल ये वैकेंसी जो है फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल एक सौ इक्यासी पोस्ट के लिए वैकेंसी है। हम लोग पूरा आज के बारे में जानेंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है, अप्लाई करने के लिए कौन कौन सी क्राइटेरिया लग रही है, सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या होगा, किन किन लोगों को अप्लाई करना है, DIPLOMA के कैंडिडेट्स कैसे अप्लाई करेंगे, ITI के कैंडिडेट्स कैसे अप्लाई करेंगे, इसके बारे में फुल डिटेल्स में हम लोग जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर आपको ITI से जुड़ी हुई जानकारी, डिफेंस से जुड़ी हुई जानकारी, एसएससी, रेलवेज सहित सभी प्रकार के वैकेंसी की जानकारी दी जाती है हमारे चैनल पर। इसके अतिरिक्त जो है फ्रेंड्स कम्युनिटी पोस्ट पर ये देख सकते हैं, कम्युनिटी पोस्ट का ये यहाँ पर लिंक है। कम्युनिटी पोस्ट पर फ्रेंड्स आपको सभी प्रकार के जितने भी यहाँ पर एडमिट कार्ड आते हैं उन सब का लिंक आपको जो है डाउनलोड करने के लिए दिया जाता है। तो हमारे चैनल को फ्रेंड्स यहाँ पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चलिए हम लोग सीधा चलेंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन पर, देखेंगे आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या है, सभी चीज़ों की जानकारी लेंगे। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो DIPLOMA के कैंडिडेट्स हैं और Engineering Graduate कैंडिडेट्स हैं उन सबको जो है अप्लाई करने के लिए एन ए टी एस के पोर्टल पर आकर के यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है उनको यहाँ पर एनरोल पर क्लिक करके आना है और यहाँ पर अपना एनरोलमेंट करना है। एनरोलमेंट करने के बाद जो है कम से कम यहाँ पर तीन से चार दिन का समय देना होता है फ्रेंड्स एनरोलमेंट कंफर्म होने के लिए। और जितने भी यहाँ पर देखिए इसी तरह से आपको है फॉर्म आपको भरना है। इस तरह से फॉर्म को भरने के बाद आपका एनरोलमेंट हो जाएगा। और यहाँ पर जितने भी ITI के कैंडिडेट्स है, ITI के कैंडिडेट्स को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आना है। अप्रेंटिसशिप पोर्टल है ये, अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आने के बाद यहाँ पर अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पर आना है और आपको अप्लाई करना है। इसके बारे में मैं आपको ITI के कैंडिडेट्स को कैसे अप्लाई करना है मैं आपको दिखाऊंगा। हम लोग सीधा चलते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन पर। नोटिफिकेशन के माध्यम से पहले जान लेते हैं क्या क्या इसमें है क्राइटेरिया। चलिए फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर जो है इस नोटिफिकेशन को अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है। अप्लाई करने का लिंक जो है काफ़ी लेट से फ्रेंड्स यहाँ पर जारी किया गया है, इसलिए मैंने भी जो है यहाँ पर अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर चूंकि अप्लाई करने का लिंक काफ़ी लेट से आया है इसलिए मैंने भी जो है इस वीडियो को लेट से ही बनाया है फ्रेंड्स। आपको जो है अप्लाई करने के लिए यहाँ पर डेट्स दिया हुआ है इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक का जो है आप अप्लाई इस फॉर्म को कर सकते हैं। कौन कौन से लोग हैं आप चलिए यहाँ पर देख लीजिए। फॉर द ईयर 2023-24 मतलब 2023-2024 के लिए वैकेंसी आई हुई है अप्रेंटिसशिप की। अप्रेंटिसशिप करना बेहद जरूरी होता है फ्रेंड्स। अगर आप जब तक अप्रेंटिसशिप नहीं करेंगे आपको जो है परमानेंट नौकरी में मिलने में काफ़ी दिक्कत होती है, क्योंकि अब जो है अप्रेंटिसशिप का चलन काफ़ी बढ़ गया है पहले के मुकाबले। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दोनों पोर्टल का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि ITI, DIPLOMA और टेक्निकल ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के लिए डेट्स यहाँ पर दिया हुआ है उनतीस दिसंबर से इकतीस जनवरी दो हज़ार तक ये जो लिंक है इन दोनों पोर्टल पर यहाँ पर खुला रहेगा। आगे चलते हैं अब हम लोग यहाँ पर देख लीजिए, अब यहाँ पर यहाँ पर ट्रेड है, जितने भी ट्रेड्स हैं वो उनका यहाँ पर जानकारी दी हुई है। यहाँ पर सीरियल नंबर है, उसके बाद यहाँ पर वैकेंसी की जानकारी दी हुई है, यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताई हुई है। यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन से यहाँ पर ट्रेड है। Mechanic, motor, electrician, fitter, welder, machinist, turner, electronic mechanic, COPA, उसके बाद इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक। यहाँ पर जितने भी हैं ITI के यहाँ पर पोस्ट थे। अब यहाँ पर देख लीजिए DIPLOMA के पोस्ट कौन कौन से हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में यहाँ पर सत्रह वैकेंसी है। इस तरह से इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के यहाँ पर ग्यारह वैकेंसी है। अब यहाँ पर इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए देख लीजिए, यहाँ पर मैकेनिकल ग्रेजुएट्स जितने कैंडिडेट्स हैं उनके लिए चार वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर तीन वैकेंसी है। टोटल मिलाकर के यहाँ पर वैकेंसी वन एट्टी वन है, एक सौ इक्यासी वैकेंसी है। आगे चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिए इस वैकेंसी में आपको जो है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही आप जो है क्वालिफाई कर पाएंगे। इसका एंट्रेंस एग्जाम जो है आपको मेरठ में लिया जाएगा, मेरठ उत्तर प्रदेश में लिया जाएगा। आपका जो है एग्जाम जो है फ्रेंड्स उनतीस या तीस मार्च दो हज़ार तेईस को होगा मेरठ में। आगे चलिए यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत आपको पड़ेगी अप्लाई करते समय। तो यहाँ पर देख लीजिए इन सब डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। इन सब डॉक्यूमेंट्स को ऑलरेडी अगर आपने यहाँ पर हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर, तो इन सब, अ, डॉक्यूमेंट्स के थ्रू ही किया होगा। जिन लोगों ने अभी तक यहाँ पर हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट नहीं किया है उन लोगों को मैं बता दूं कि इसके लिए यहाँ पर हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल को कंप्लीट करने के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूं। देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अब जितने भी अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आती है ITI स्टूडेंट के लिए, उन सबको वैकेंसी के लिए मैंने यहाँ पर, चाहे वो DIPLOMA के हो, सबकी वैकेंसी के लिए मैंने अलग से Playlist ही बना दी है। यहाँ पर देख लीजिए अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट कैसे करें, ये वीडियो है। इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर फ्लैश हो रहा होगा फ्रेंड्स राइट साइड में, उस वीडियो को जरूर जाके देखिएगा। बारह हजार से अधिक स्टूडेंट्स ने यहाँ पर जो है इस वीडियो को देखा है और हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल जो है अपना कंप्लीट किया है अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर। कोई दिक्कत हो तो यहाँ पर भी आप कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को भी, इस वीडियो में भी आप जा करके कमेंट कर सकते हैं। मैं बहुत जल्द ही रिप्लाई देता हूं फ्रेंड्स। चलिए हम लोग सीधा चलते हैं नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर लगाना होता है पोर्टल पर। अब यहाँ पर फ्रेंड्स कहा जा रहा है कि कोई एप्लीकेशन फ़ी आपको नहीं देना है इन दोनों पोर्टल पर। कब तक अप्लाई कर सकते हैं? इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। कहा जा रहा है कि जितने भी कैंडिडेट्स को सेलेक्टेड किया जाएगा उन सब कैंडिडेट्स का जो है सूचना कैंडिडेट्स के ईमेल पर जारी कर दी, कर दी जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट में है एडमिट कार्ड, इन सभी की जानकारी आपको जो है ईमेल पर आपको दी जाएगी। आगे यहाँ पर कहा जा रहा है कि किसी प्रकार का जो है टीए यानी कि ट्रैवल अलाउंस आपको नहीं मिलेगा इस वैकेंसी में जो है आपको शामिल होने के लिए जब आप एग्जाम देने जाइएगा तो। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स ये पूरा नोटिफिकेशन समाप्त हो गया है। चलिए हम यहाँ पर आपको जितने भी ITI के कैंडिडेट्स हैं उन सबको कैसे अप्लाई करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आना है, इसका लिंक आपको जो है इसके साथ साथ आपको बता दूँ कि एन ए टी एस पोर्टल का लिंक भी जो है आपको फ्रेंड्स इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाइएगा डायरेक्ट आप अप्लाई कर दीजिएगा। अब यहाँ पर हम लोग आ गए हैं अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर ITI के स्टूडेंट्स के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड आपके सामने खुलेगा, उस डैशबोर्ड में आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी दिखेगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख लीजिए वन टू थ्री फोर, यहाँ से चौथे नंबर पर एस्टेब्लिशमेंट नेम दिया हुआ है। इसी में आपको जो है यहाँ पर 510 Army Workshop सर्च करना है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जैसे ही Friends यहाँ पर आप 510 आर्मी लिखेंगे, यहाँ पर आपका सामने आ जाएगा 510 Army Base Workshop. इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से यहाँ पर खुल जाएगा। लेकिन Friends यहाँ पर आपको अभी अप्लाई नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर डेट देख लीजिए सात पाँच दो हज़ार बीस दिया हुआ है, लेकिन ये वैकेंसी जो है दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस के लिए है। तो सबसे पहले यहाँ पर आइएगा आप और उसके बाद इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको जो है Friends सबसे नीचे जाना है। नीचे जाइएगा, यहाँ पर इस तरह से आप स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा। नीचे जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पर सबसे नीचे यहाँ पर मिल रहा है नौ एक दो हज़ार तेईस, यहाँ से आपका स्टार्ट हो गया है। जितने भी पोस्ट हैं वो सब यहाँ पर आपको दिखेंगे। Information and communication technology maintenance, फिर यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की पोस्ट यहाँ पर दिखेगी, फिर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की, फिर इलेक्ट्रीशियन की, फिर यहाँ पर मैकेनिक मोटर व्हीकल की, इस तरह से सारे पोस्ट आपको यहाँ पर दिखेगी। मशीनिस्ट की, इस तरह से टर्नर की, इस तरह से वेल्डर की। देख सकते हैं यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में भी ये सब पोस्ट यहाँ पर मौजूद हैं। और इसी तरह से आपको आना है और आने के बाद जिस ट्रेड से आपने ITI किया है उसके लिए आपको अप्लाई यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर वेल्डर से ITI किया है तो मैं यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करूँगा। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद आपको कहा जाए कि पहले आप लॉगिन कीजिए। आपको लॉगिन करके ही यहाँ पर जो है Friends अप्लाई करना है। इस तरह से यहाँ जैसे ही आप लॉगिन करके क्लिक करेंगे आपका अप्लाई हो जाएगा। किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो Friends आपको अप्लाई करने में तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपको हेल्प करूंगा। तो इस तरह से ये पूरा वीडियो समाप्त होता है Friends. आपको हमारा वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। किसी तरह कोई दिक्कत हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तब तक रखिएगा अपना ख्याल। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए वैकेंसी या एडमिट कार्ड के साथ, किसी नए आंसर की के साथ। जय हिंद।